हेलो, नमस्ते, नमस्कार, सत श्री अकाल, वड़क्कम, जय जनेन्द्र, आदाब। बड़ों को मेरा सादर प्रणाम, छोटों को मेरा ढेर सारा प्यार। कैसे हो आप? होप अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ एंड आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल सुप्रिया साहू के blog में। तो अभी दोपहर का टाइम है और सारे काम वगैरह ख़त्म करके मैं थोड़ी सी नींद ले ली थी, तो आंखें मेरी देखिए चढ़ी चढ़ी भी लग रही हैं, लग रहा है ना मैं सो के उठी हूँ। तो अभी मैं सो के उठी हूँ, अभी मेरे पास वन आवर है, नहीं वन टू आवर है मेरे पास, जो कि फ्री टाइम है मेरे पास, तो ट्यूशन हो जाएगा। तो इस टाइम ही मैं अपनी कुछ भी जो भी मुझे क्रिएटिविटी करनी होती है ना, इस टाइम ही करती हूँ। तो चलिए आज मेरे माइंड में है chyawanprash बनाने को, जो कि बहुत हेल्दी होने वाला है और घर की चीज़ें तो हेल्दी होनी ही है। तो बस आज वही है recipe मेरी chyawanprash की, जो आप लोगों से शेयर करूँगी। तो मेरे वीडियो blog पे फुल बने रहिएगा, स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। एंड अगर मेरा वीडियोस अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड प्यारे प्यारे कमेंट्स कीजिएगा। पता है क्या, आपके कमेंट्स जब आते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत सुकून सा एक होता है कि मैंने इतनी मेहनत की है तो मेरी मेहनत सफल हो रही है, तो अच्छा लगता है। प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ अपनी आज की recipe में। chyawanprash हुआ या फिर आंवले के मुरब्बे, इनफैक्ट कह लीजिए आंवला बहुत ही पौष्टिक भरा फल है ही, तो आंवला तो पौष्टिक होता ही है, तो आंवले का ही मैं chyawanprash बनाऊंगी। तो चलिए चलते हैं आपको लेके अपने kitchen में और बनाते हैं chyawanprash.
आ चुके हैं अब kitchen में
और ये ले लिया है आंवला।
तो इधर हमने आंवले को बॉईल करने के लिए रख दिया है और तीन चार सीटी लगेगा तब तक ये बॉईल हो जाएगा अच्छे तरीके से। तो चलिए जब तक ये बॉईल होता है तो हम दूसरे काम कंप्लीट करते हैं।
यहाँ पे मैंने कुछ मसाले लिए हैं, तुलसी जी के पत्ते हैं और कुछ मेवे हैं। मसाले में मैंने एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच काली मिर्च, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दस बारह छोटी इलायची, दस बारह लौंग लिए हैं और तेज़ पत्ता दो लिया है। और जो जायफल होता है वो काफ़ी गर्म होता है, तो इसको मैं अपने अकॉर्डिंग बीस से पच्चीस टाइम इसको अच्छे से क्रश करके इसको निकाल लिया है। तो देखिए इस तरीके से मैंने क्रश अच्छे से कर लिया है और ये अच्छे से क्रश हो जाएंगे। अब इन सारे मसालों को मैं ग्राइंड कर लूँगी। सर्दियों का टाइम चल रहा है तो ऐसे आप थोड़ा सा हल्का सा इसको रोस्ट करके करेंगे ना तो अच्छे से ग्राइंड हो जाएंगे, वरना बहुत प्रॉब्लम होगी ग्राइंड करने में।
तो मैंने हल्का सा रोस्ट किया है, उसके बाद ही मैंने ग्राइंड किया है और इसमें बिल्कुल बारीक नहीं हो पाते हैं मसाले तो कुछ खड़े रह जाएँगे तो मुँह में आएँगे तो अच्छा नहीं लगता। तो इस तरीके से मैंने चलनी से इसको पूरी बारीक जो जितनी है वो निकल, निकाल लिए हैं और ये जो कुछ खड़े रह गए हैं, इसको वेस्ट नहीं जाएगा, आप सब्ज़ी में दोबारा इसको ग्राइंड करके यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मसाले मेरे रेडी हो चुके हैं और यहाँ पे मैंने मेवा लिया है जो कि 100 ग्राम किशमिश थी और 100 ग्राम मैंने छुआड़े लिए हैं। यहाँ पे मैं आधा केजी आंवला और आधा केजी ही गुड़ का यूज़ किया है और खूब ज़्यादा तुलसी जी के पत्ते मिला के अच्छे से ग्राइंड कर चुकी हूँ। तब तक यहाँ पे देखिए मेरी सीटी भी आ चुकी है। तो यहाँ पे देखिए मेरी सीटी भी आ चुकी है और आंवले मेरे बॉयल होके रेडी हो चुके हैं। तो इस तरीके से मैं आंवलों के टुकड़े आसानी से निकल जाएँगे और बीज अलग कर लीजिए और फिर आंवले के जो गुद्दे हैं उनको आप अच्छे से ग्राइंड कर लेना। बस इस तरीके से मैंने देखिए सारे बीज को निकाल लिया और इसको ग्राइंड कर लूँगी और ये आसानी से हो जाएँगे और पानी वगैरह का यूज़ नहीं करना है, इसको बिल्कुल ऐसे ही ग्राइंड करना है। तो ये अच्छे से हो जाएँगे विदाउट पानी के, तो पानी का यूज़ मत कीजिएगा।
एंड यहाँ पे मैंने अदरक लिया हुआ है जो कि ज़्यादा सा ही है, तो इसको मैंने सब अच्छे से मिक्स करके आंवले में ही अदरक को यहाँ पे पेस्ट तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने घी में, सॉरी कढ़ाई में देसी घी ली है और देसी घी को ज़्यादा गर्म नहीं करने वरना वो जल जाती है। तो तुरंत मैंने घी लिया था और आंवला इसमें ऐड किया है और इसको धीमी आंच पे अच्छे से करीबन पाँच से सात मिनट तक आपको भुनना है और आपके हाथ बिल्कुल रुकने नहीं चाहिए। तो ये देखिए कलर भी चेंज हो चुका है, तो लग रहा है ना कि ये भुन चुके हैं। और भुनना नहीं है इनको, बस इनका कच्चापन थोड़ा सा दूर करना था। और फिर यहाँ मैंने गुड़ के टुकड़े करके रख लिए थे, तो मैंने गुड़ इसमें ऐड किया है। और अब जितना भी आंवले का यूज़ करेंगे उतना ही गुड़ आप यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं अब गुड़ को भी अच्छे से इसमें मिक्स करूँगी। तो देखिए गुड़ धीरे धीरे पूरी मेल्ट हो गए हैं अच्छे से। अब इसमें जो मैंने मेवा और तुलसी जी के पत्ते ग्राइंड किए थे उनको ऐड करूँगी और फिर से इनको अच्छे से मिक्स कर दूँगी इन सब भी में और चलाती रहूँगी। तो थोड़ा सा जब तक ये इनकी थिकनेस बन जाए, इसके बाद मैं मसाले ऐड कर दूँगी जो कि मैंने तैयार किए हुए हैं। और अब इसको इसको मुझे बिल्कुल थिकनेस तक लेके जाना है, तो मैं इसको अच्छे से भुनूँगी। तो यहाँ देखिए पूरी थिकनेस आ चुकी है और मेरा ये recipe बन के रेडी हो चुका है।